जब मैं रात में सपने देखता हूँ तो वो मुझे सच्चे लगते हैं। मैं फ़र्क नहीं कर सकता मेरे सपने में मौजूद लोग, वे बहुत सच्चे लगते हैं। मैं उनसे बात कर सकता हूँ, मैं उन्हें छू सकता हूँ और घटनाएँ भी होती हैं। फिर जब मैं जागता हूँ, मुझे पता होता है कि वो भ्रम था। क्या मेरे जीवन के लिए भी यही बात है? ये जीवन कितना सच्चा है? क्या एक दिन ऐसा होगा कि जब मैं जागूँगा तो ये सब मेरे लिए सिर्फ एक भ्रम होगा?
The problem is you're reading bits and pieces of Zen.
समस्या यह है कि आप ज़ेन को टुकड़ों में पढ़ रहे हैं, ठीक है? ज़ेन के टुकड़े खतरनाक हैं, किसी भी चीज के टुकड़े खतरनाक होते हैं। अब आप जो कह रहे हैं वो एक तरह से सच है, क्योंकि आपके जीवन का निन्यानवे प्रतिशत हिस्सा सिर्फ विचार और भावना है। विचार और भावना सिर्फ जीवन को चित्रित करते हैं, वो जीवन नहीं है, है ना? जब निन्यानवे प्रतिशत समय आप केवल जीवन के बारे में सोच रहे हैं, भावना भी एक तरह का विचार ही है, एक रसीला विचार है, है ना? विचार सूखा है, भावना रसीली है, लेकिन फिर भी एक विचार है, है ना? जैसा आप सोचते हैं वैसा ही महसूस करते हैं, है कि नहीं? हाँ, है कि नहीं? अब आप, अगर आप सोचते हैं कि अरे ये एक अद्भुत व्यक्ति है, तो उस व्यक्ति के प्रति आपकी भावनाएँ मधुर होंगी। अरे ये एक भयानक व्यक्ति है, तो उस व्यक्ति के प्रति आपकी भावनाएँ बुरी होंगी। आप ये सोचकर कि ये एक अद्भुत व्यक्ति है, बुरी भावनाएँ नहीं रख सकते। आप ये सोचकर कि ये एक भयानक व्यक्ति है, अच्छी भावनाएँ नहीं रख सकते, है कि नहीं? क्योंकि जैसा आप सोचते हैं वैसा ही महसूस करते हैं। विचार और भावना अलग नहीं है, वे एक ही चीज हैं। वे सिर्फ विचार हैं। एक सूखा है, दूसरा रसीला है। चूँकि ये रसीला है, ये लंबा चलता है, इसलिए आपको लगता है कि वे अलग हैं। तो आप ऐसे सोच सकते हैं, आज आप सोच सकते हैं ये एक अद्भुत आदमी है, कल उसका कोई काम आपको पसंद नहीं आता, आप अचानक सोच सकते हैं ये एक भयानक आदमी है। आपका विचार तुरंत नब्बे डिग्री मुड़ जाता है, पर भावनाएँ इतनी जल्दी नहीं मुड़ सकती। वे लंबा समय लेती हैं। इसमें कुछ दिन या एक महीना लग जाता है, लेकिन कुछ समय बाद वे विचार से आकर जुड़ जाएँगी, है कि नहीं? हाँ, वे ज्यादा समय लेती हैं। भावनाएँ तुरंत नहीं मुड़ेंगी, इसीलिए आपको लगता है कि वे अलग हैं। वे अलग नहीं हैं, वे एक ही हैं। ये सिर्फ विचार हैं, एक सूखा है, दूसरा रसीला है। तो आपका पूरा जीवन सिर्फ विचार और भावना है। तो ये एक सपने की तरह ही है, ये है। तो अब आप ज़ेन पढ़ रहे हैं तो आप चांगसू को जानते होंगे, जिन्होंने एक बार ऐसा किया था। चांगसू एक महान ज़ेन मास्टर थे। उनके मठ में कई भिक्षु थे और वे एक जाने माने गुरु हैं। एक दिन सुबह अचानक वे बहुत दुख की स्थिति में हैं।
तो जब उन्होंने गुरु को दुख में देखा तो हर कोई घबरा गया। गुरु दुख में है तो वाकई कुछ बुरा हुआ होगा, क्योंकि वे हमेशा खुश और अच्छे रहते हैं। तो सबसे वरिष्ठ भिक्षु धीरे धीरे उनके पास पहुँचे और उन्होंने पूछा, मास्टर क्या हुआ? वे बोले, मुझे परेशान मत करो, मैं बहुत परेशानी में हूँ, चले जाओ। भिक्षु बोले, अगर आप परेशान हैं तो वो हमारे लिए मौत होगी, हमें बताएँ कि आपको क्या चीज परेशान कर रही है। तब चांगसू बोले, कल रात मैं सपने में एक तितली था। भिक्षु बोले, तितली होने में क्या हर्ज है? हम कई चीजें बने हैं, कभी-कभी हम सुअर बने हैं, पक्षी बने हैं, बहुत सी चीजें बने हैं, उसमें कोई समस्या नहीं है, तितली काफी अच्छी है, तितली में क्या हर्ज है? उन्होंने कहा, बेवकूफों, तुम्हें समझ में नहीं आ रहा कि जब मैं तितली था मैं वाकई में उड़ा। मैं जाकर फूल पर बैठा, मैंने फूल को महसूस किया, मैंने फूल को सूंघा, मैंने फूल को चखा, वो सब सच था। अब मुझे ये नहीं पता कि मैं चांगत्सु तितली बनने का सपना देख रहा हूँ या मैं तितली हूँ जो चांगत्सु होने का सपना देख रही है। सच क्या है? क्योंकि दोनों समान रूप से सजीव और सच्चे लगते हैं। जब आप सिर्फ विचार प्रक्रिया पर जीते हैं तो ऐसा ही होता है। वे अपने भिक्षुओं को आध्यात्मिकता की बेहोशी से बाहर निकालने के लिए इसका एक विधि के रूप में उपयोग कर रहे हैं, क्योंकि लोग सूत्र और ये और वो पढ़ रहे हैं, उन्हें लगता है कि वे जो पढ़ते और सोचते हैं वही आध्यात्मिकता है। तो वे उनके मानसिक ढांचे को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वे अस्तित्व से जुड़ जाएँ। अगर आप जीवन का अनुभव कर रहे हैं, जीवन, विचार नहीं, भावना नहीं, जीवन, अगर आप जीवन का अनुभव कर रहे हैं तो ऐसा सवाल नहीं उठेगा। लेकिन जब आपका ज्यादातर जीवन सिर्फ विचार और भावना होते हैं तो ये बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल एक सपना है, ये सिर्फ एक और चित्रण है।